हेलो दोस्तों, मैं हूं RISHABH CHATTERJEE और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिग बास्केट के बारे में। बिग बास्केट एक कंपनी है जो ग्रॉसरी, वेजिटेबल्स होम डिलीवरी करती है, बहुत सालों से है। पर रिसेंटली लॉकडाउन की वजह से मैं ट्राई कर रहा था उनसे ऑर्डर करने के लिए, उनकी सभी शॉप्स यहाँ लोकेलिटी में बंद हो गए थे। तो लॉकडाउन हुआ ट्वेंटी सेकेंड ट्वेंटी थर्ड मार्च ऐसे। हमारे बैंगलोर में तो फोर्टीन्थ मार्च से ही शुरू हो गया था, मतलब सभी work places, schools, colleges, universities सब कुछ बंद हो गए थे। पर मेन शुरू हुआ था एक बार मिस्टर पीएम मोदी का जब अनाउंसमेंट आया, उसके बाद दो तीन दिन डिलीवरी सभी जगह प्रॉब्लम चल रहा था। उसी समय बिग बास्केट में ट्राई कर रहा था होगा कि नहीं, तो बेसिकली पहले एक वीक तक, एक से दो वीक तक बिग बास्केट का जब भी आप ऐप ओपन करते थे उसमें दिखाता था slots full, please try again later. Normally big basket, big basket नहीं, बिग बास्केट का कॉन्सेप्ट क्या है कि आप ऑर्डर करते हैं जो भी ग्रॉसरीज, वेजिटेबल्स, फिर आप स्लॉट सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे एक या दो दिन ऐसे कुछ रहता है, तो let's say दो दिन बाद आप कर सकते हैं, तीन दिन बाद आप सुबह शाम रात को जब भी आपको ऑर्डर लेना है वैसे सिलेक्ट कर सकते हैं। पर अभी लॉकडाउन की वजह से क्या हुआ है कि वैसे ऑप्शन सब चले गए हैं, अभी खाली फिक्स्ड एक ऑप्शन देते हैं, वो लेना है तो लीजिए, नहीं तो छोड़िए। तो पहले तो वो भी फुल आ रहा था, उसके बाद लकीली दो वीक लॉकडाउन के बाद ऑप्शन आया कि ये स्लॉट अवेलेबल है। प्रोसेस सिंपल था, फुल कैटेगरी वाइज ऐप में दिखाता है ये लेना है, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ग्रॉसरी, स्टेपल्स, ये सब कैटेगरी वाइज करे रहते हैं, तो उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ऐप इजी टू यूज़ है, आपको रजिस्टर करना पड़ेगा यूज़ करने के लिए, फिर एड्रेस एड्रेस डाल दीजिए। डिलीवरी ये एक चीज़ है जो थोड़ा अलग था कंपेयर टू मैं ग्रोफर्स का जो रिव्यू बनाया था वो आप देख लीजिए, मेरे चैनल पे होगा। बिग बास्केट का मुझे मिला था कुछ एक दिन मिला था, थर्सडे की फ्राइडे ऐसे कुछ था, दोपहर को ट्वेल्व थर्टी टू टू थर्टी का टाइम दिए थे। ओके गुड। ग्रोफर्स का जब मैं किया था उसमें था सिक्स थर्टी टू एट थर्टी ऐसे कुछ रात का टाइम था, पर आ गया था फोर थर्टी डिलीवरी। तो इस बार मैं सोचा बिग बास्केट का भी वैसे ही जल्दी आ जाएगा, पर नहीं, बिग बास्केट का ट्वेल्व थर्टी टू थर्टी आया टू फोर्टी फाइव। ठीक है, टू फोर्टी फाइव आके मेरे को फ़ोन करता है वो जो डिलीवरी करने वाला कि कहीं और ही है दूसरा जगह। तो मैं उसको बोलता हूँ ये एड्रेस है ना, तो बोलते आ हाँ ओके आता हूँ, ठीक है। आकर फिर फ़ोन ही नहीं करता, वहाँ गेट पे रख के चले जाता है।
फिर मैं जाते जाते मैं उसका फ़ोन आप ही है क्या? तो हाँ हाँ दे दिया। तो डिलीवरी एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं था क्योंकि जो स्लॉट टाइम था उसमें नहीं दिया। नॉर्मली ट्वेल्व थर्टी टू थर्टी में I am expected at least twelve thirty तक, ट्वेल्व थर्टी तो one hour first twelve thirty one thirty आ जाना चाहिए, पर ऑलमोस्ट डेड एंड था, आ, मतलब टू थर्टी के बाद ही आया। ठीक है, पर रास्ता भी खाली है, पर थोड़ा लेट ही आ गया। ओवरऑल प्रोडक्ट सब अच्छे ही थे। प्राइस वाइज आप कंपेयर कर सकते हैं, आप खोल के आपको लगता है ठीक ठाक है कि नहीं। ओवरऑल मुझे डिलीवरी प्रोसेस उतना ठीक नहीं लगा, थोड़ा इम्प्रूव करना चाहिए। आ, बा, बाकी सब ठीक ठाक ही था। तो वुड I recommend, recommend करता हूँ अगर आप डिलीवरी थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम लगा, हो सकता है दूसरे के साथ नहीं हुआ हो, तो आप मुझे बताएं अगर आप बिग बास्केट से ऑर्डर किए तो आप सेटिस्फाइड है कि नहीं कमेंट सेक्शन में। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate RcmediaHouse, Twitter पे at the rate RcmediaHouse, Facebook पे यूट्यूबर RISHABH CHATTERJEE। फिर से अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.